हेलो इस्टुडेंट गुड ओनिंग टू अल अफ यू मैं दिलेव बैसिक जीके 99 में आपका स्वागत करता हूँ तो स्टुडेंट्स आज मैं क्लासिक्स जेसी आर्टी समाजिक विज्ञान का सौरमंडल चेफ्टर वन लेकर आया हूँ तो बच्चों आज का जो टौफिक है सौरमंडल इस टौफिक में सौरमंडल के बारे में हम लोग पूरी स्टडी करेंगे रहा जानेंगे कि सौरमंडल क्या होता है सबसे पहले देखें इसमें इस वर्ड का अर्थ जानना जोररी है सौर मंडल का अर्थ होता है सौर परिवार और मंडल का अर्थ है परिवार दखिए सौर परिवार में होता क्या है Students आपको पता होगा कि पहले नवगरा मानते थे लेकिन ऐसा नहीं है Pluto को गरह किसरेनी से हटा दिया गया है क्योंकि गरह का एक नियम है कि वह सभी अपने कक्ष में घुमते हैं किसी दूसरे गरह की कक्ष को नहीं कारते हैं लेकिन Pluto अन्य गरह की कक्षा को कारता था इसलिए उसे गरह किसरेनी से हटा दिया गया है इस तरह से अभी केवल गरह किसरेनी में आठ गरही रह गये हैं तो चलिए देखते हैं स्वर मंडल को पूरी डिटेल से रातरी में आकास तो देखे रातरी में आकास कैसे दिखता है तो रातरी में आकास तेखे कुछ चमकीला तारा दिख रहे हैं और कुछ धुंधला सा तो रात्री में अकास इस तरह दिखता है कुछ चमकते हुए तारे दिखते हैं और कुछ धुंदला सा दिखाई देता है सूरिय दीन में चमकता है और अपने किर्णों को चार ओर बिखेरता है प्रंतु सुरियास्त के बाद संपून अकास छोटी-छोटी चमकदार वस्तुएं से भर जाता है जिन में से कुछ चमकिले होते हैं और कुछ धुंदले होते हैं मैंने अभी फिलाल आपको बताया कि सुर्यास्त के बाद यानि कि रात्री में संपुन अकास में छोटी-छोटी चमकदार वस्तुएं भर जाता है जिन से कुछ चमकीले होते हैं जिन में कुछ चमकीले जो तारे चमकते हैं कुछ धुंदला सा दिखाई देते हैं इन में से कुछ टिम्टी माते प्रतित होते हैं मगर इन टिम्टी माती वस्तुएं में कुछ की टिम्टी माहत अन्य से अलग होती हैं इन चमकीली वस्तुएं के साथ प्रती दिन चंद्रमा भी दिखाई देती हैं जो तारे टिम्टी माते हैं उनके साथ प्रती दिन चंद्रम पूरा चंद्रमा होता है उसको महिने में केवल एक बार दिखा जाता है यह पूर्ण चंद्रमा वाली रात को पूर्निमा कहते हैं तो इस प्रस्थिती में बदलाव आता है और चंद्रमा छोटा होते जाता है क्योंकि इस समय चंद्रमा का काला भाग पिर्थवी की तरफ होता है जिस से नए चंद्रमा की रात्री या मावस्य कहते हैं आमाश्य की रात में अवलोकन तभी हो सकता है जब आसमान साफ हो तो बच्चों देखिए इसमें कुछ जानने योगिया बाते दी गई है उसको भी देख लेते हैं जग ग्राफी ग्रीक भासा से लिया गया सब्ध है जिसका अर्थ है पिर्थवी का ब्यूरन कभी पूछा जाए कि जग्राफी क्या है तो इसका अर्थ होगा पिर्थवी का ब्यूरन यह किस भासा से लिया गया है यह ग्रीक भासा से लिया गया है जिसे जियो सब्द का अर्थ है पृत्वी तथा ग्राफिया का अर्थ है लिखना इस परकार देखे इसमें कुछ और पॉइंट दिया गया है जियो लोजी जियो धनलोजी जियो लोजी का अर्थ है पृत्वी का अध्यन जो पिर्थवी का अध्यन करते हैं उसे जियोलोजी कहा जाता है जियोमेट्रो जियोमेट्री जियोमेट्री का अर्थ है पिर्थवी का मापन यानि कि पिर्थवी का मापन किया जाता है उसे जियोमेट्री कहा जाता है जियो आइड पिर्थवी के अकार के अनुरूप जो कारिक किया जाता है उसे जियो आइड कहा जाता है तो ये बहुत इंपोर्टेंट जानने वाली बाते हैं दोस्तों देखें NCRT में फाइदा क्या है कि इस सारी जो लाल पिली किताबे बनाई जाती है और NCRT से है बनाई जाती है लेकिन हम लोग जिससे जो किताब बनाय जा रहा है उस main किताब को ना पढ़कर इलाल पिली किताब के चक्कर में इथर उधर जाते हैं तो मेरा मानना है कि NCRT सबसे बेस्ठ है और किताब भी है अच्छा सभी किताब है लेकिन NCRT में जो घ्यान दिया जाता है जो है वो सभी किताब में नहीं मिल पाता है इसलिए सबसे पहले NCRT को पढ़े उसके बाद बाकी किताब पढ़े तो अच्छा रहेगा तो चलिए आगे देखते हैं ध्यान दिजेगा हम दिन के समय चंदरमा यह इन सभी छोटी चमकिली वस्तुव को नहीं देख पाते हैं सभाविक्सा बात है कि दिन में जब सूरिय का प्रकास होता है तो चंदरमा और छोटी छोटी चमकिली वस्तुवें हमें नहीं देखती है क्योंकि सूर्य से निकलने वाले अतियाधिक तेज परकास मैंने अभी भी बताया कि सूर्य से निकलने वाले अतियाधिक तेज परकास के कारण रात के समय चमकने वाली वस्तुवे दिखाई नहीं देते हैं सूर्य का परकास इतना ज्यादा होता है कि छोटी छोटी जो चंद्रमा ये तारे आकास में चमकते हैं और चंद्रमा वो नहीं दिखाई देता है क्योंकि इनके खुद का परकास नहीं होता है सूर्य चंद्रमा तारे तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती है खगोलिये पिंड कहलाती है नोट करते जाएगा और नोट नहीं कर रहे हैं तो इस्क्रीन सोट ले लिजेगा ये बहुत ही अच्छी पॉइंट है हमारी पृत्वी भी इसी खगोलिये पिंड का एक भाग है हमारी जो पृत्वी है जिसमें हम रह रहे हैं ये भी एक खगोलिये पिंड का भाग है ये सारे खगोलिये पिंड करमसत तारे गरा उबगरा यों छूद्र गरा के समू में बटे हुए हैं कुछ खोगलिय पिंड बड़े अकार के साथ साथ गर्म भी होते हैं कुछ खोगलिय पिंड जो होते हैं वे बहुत बड़े अकार के होते हैं साथ ही साथ बहुत गर्म भी होते हैं ये गैसों से बने होते हैं इनके पास अपनी उस्मा तथा प्रकास होता है जिसे वे उत्सरजित करते रहते हैं इन खोगलिय पींडों को तारा कहते हैं इस तरह के जो गैसों के बने हाते हैं और अपने उस्मा वो प्रकास होता है जिसे वे उत्सरजित करते रहते हैं इन खोगलिय पींडों को तारा कहते हैं जिसे सूर्य भी एक तारा है सूर्यास्त के पश्चाथ जब साम होता है तो रातरी के समय चमकते हुए अंगिने तारे सूर्य के समान ही होते हैं ये तारे बहुत अधिक दूर के कारण अत्यान छोटे दिखाई पड़ते हैं ये भी सूरिय की भाती बहुत बड़े हैं, लेकिन अतियतिक दूर, बहुत दूर होने के कारण हमें छोटा सा प्रतित होता है, तथा हम लोग उनकी उस्मा या प्रकास को अक्सर महसुस नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ये हमसे बहुत दूर है. कुछ परियोग दिया गया है, तो इसे आप लोग कर लिजेगा, चलिए, आते हैं सिधे to the point में. कुछ दूरी से देखने पर सभी वस्तुएं अपने आकार की अपेक्षा छोटी दिखाई परती है. क्योंकि वह दूरी के कारण हमें छोटा दिखाई परता है, लेकि रहता वही साइज है. जब वह सामने से गुजरता है, तो बड़ा दिखाई जता है, लेकिन जब दूरी में रहता है, तो वही एक छोटा सा परतीत होता है. रात्री के समय आस्मान में तारों के बिभिन समोह दोरा बनाई गई विवध आगरितियां दिखाई परती है तो ये इसे कहा जाता है नच्छत्र मंडल ये देखे इसे नच्छत्र मंडल कहते हैं आसानी से पहस्चाने योगे नच्छत्र मंडल लिटिल बियर या सब्त रिशी जिसे सब्त साथ या रिशी संत कहते हैं तो आपको एक्जाम में पुछा जाए कि आसानी से पहस्चाने योगे नच्छत्र मंडल क्या है तो इसे नच्छत्र मंडल में देखे ये खास बाते दिया गया है साथ अन्य किताब में ना मिले इसलिए मैं कह रहा था कि NCRT सबसे बेस्ट है सबसे पहले NCRT का स्टेडी करें उसके बाद अन्य किताब को को पढ़ें तो आप किसी भी competition exam की तियारी कर रहे हो या school की तियारी कर रहे हो ये छोटे student हो तो देखे इसको पढ़ने के बाद जब वीडियो कान तक जरूर देखेगा इसको पढ़ने के बाद लगेगा कि जोगरोफी बहुत हीजी है आपको समझ में जरूर आएगा और नहीं आएगा तो हमें कमेंट करके जरूर बताएगा उस कमी को हम पूरा करने का कोशिस करेंगे तो असानी से पहचाने योगे नच्छत्र मंडल के लिटिल बियर जिसे सब्तरिशी भी कहा जाता है सब्तरिशी आने की यह साथ तारों का समु है जो की एक बड़े नच्छत्र मंडल उर्षा मेजर या बिग बियर का भाग है देखे उर्षा मेजर का यह भाग है लिटिल बियर या सब्तरिशी जिसे साथ तारों का समु कहा जाता है चलिए देखते हैं प्राचिन काल में लोग रातरी में दिशा का निर्धारन तारों की सहता से करते थे प्राचिन काल में जब घड़ियों के सुईधा नहीं था तो उसमें लोग रातरी में तारों की सहता से ही दिशा का निर्धारन करते थे उत्री तरा या उत्र दिशा को बताता है इसे धुरु तरा कहते है धुरु तरा जो होता है वो हमेशा चमकिला होता है और उत्र दिशा की और चमकता है इसलिए उस तारे को देखकर प्राचिन काल में लोग दिशा का गियान करते थे यह अस्मान में हमेशा एक ही अस्थान पर रहता है हम सब्तरिशी की सहता से धुर्वतरा की इस्थिति को जान सकते हैं कुछ खगोलिय पिंडों में अपना परकास यह हम उस्मा नहीं होता है लेकिन कुछ ख़गोलिय पिंड में अपना प्रकास और उस्मा होता है लेकिन कुछ अन्य ख़गोलिय पिंड ऐसा भी है जिसमें अपना प्रकास और उस्मा नहीं होता है ये तारों के प्रकास से प्रकासित होने के कारण या साथ-साथ सूरिय या किसी अन्य तारों के चारों और परिकर्मा करते हैं ऐसे खोगोलिय पिंड गरह कहलाते हैं वे तारे के प्रकास से प्रकासित होने के साथ-साथ देखें यहाँ पर कुछ वापस ले लते हैं कुछ खगोलिय पिंड में अपना प्रकास से मुस्मा नहीं होते हैं वे तारों के प्रकास से प्रकासित होने के साथ साथ सूरिय या अन्य तारों के चारों और परिकरमा करते हैं ऐसे खोगोलिय पिंड जो इस तरह के खोगोलिय पिंड होते हैं वे गरह कहा लाते हैं गरह को अंगरेजी भासा में फ्लेनेट कहते हैं जो की गरीक भासा फ्लेनेटाई सब्द से बना है जिसका अर्थ है परिभरमक अर्था चारो और घुमने वाला जिहां दोस्तों चार और जो घुमता है उसे परिभरमक कहा जाता है परिभरमका आर्थ है चार और घुमने वाला चलिए आगे देखते हैं सौरमंडल इस चैप्टर का नाम ही है सौरमंडल तो सौरमंडल देखें क्या होता है सौर्य आठगरा उपगरा तथा अन्य खगोलिय पिंड जैसे छुद्रगरा उलका पिंड मिलकर सौरमंडल का निर्मान करते हैं जिसे सौर परिवार कहा जाता है इस सौर परिवार का मुख्या सौर्य होता है यह जो आठगरा उपगरा का सौर परिवार है सूर्मंडल है इसका मुख्या जो है मेंगरा उसे सूर्य को मुख्या कहा जाता है इस सूर्परिवार का मुख्या क्या है सूर्य है सूर्य चलिए देखते हैं आगे सूर्य सूर्य सूर्मंडल का सबसे बड़ा सदस्या है सूर्य जो है वो इस सौर्मंडल का सबसे बड़ा सदस्य है यो सौर्मंडल के केंदर में इस्थित है सूर्य का ब्यास पिर्थवी से लगभग 109 गुना ज्यादा है लेकिन हमें जब पिर्थवी से देखते हैं तो सूर्य भी चोटा सा महसूस होता है क्योंकि वह बहुत दूरी होने के कारण ये छोटा प्रतित होता है लेकिन उसका ब्यास जो है एक सो नौ गुना प्रिथ्वी से जादा है सूरिय का खिचाव बल सौरमंडल को बांधे रखता है सूरिय का जो खिचाव बल है वह सौरमंडल को बांधे रखता है सूर्य सुर्मंडल के लिए प्रकास यम उस्मा का एक मात्र साधन है प्रतु प्रिथवी पर हम इसकी अत्याधिक तेज उस्मा को महसूस नहीं कर पाते हैं क्योंकि सूर्य प्रिथवी के सबसे नजदिक का तारा होने के बावजूद यह हमसे काफी दूर है सूर्य प्रिथवी का नजदिक का तारा तो है ही लेकिन सूर्य जो है वो प्रिथवी से काफी दूर है जिसके कारण इसके तेज उस्मा हमें महसूस नहीं होता है प्रिथवी सूर्य से लगभग 15 करोड किलोमीटर दूर है यह देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि सूर्य पृत्वी से लगभग 15 करोड किलोमीटर दूर है तो बच्चों यहाँ यह दोस्तों देखेगा तो दोस्तों यहाँ ध्यान देज़ेगा कि कुछ जाने योगे बातें दिया गया है इसको भी देख लेते हैं सूर्य से निकलने वाली उर्जा छोटा सा भाग मातर दो औरबवा हिस्सा ही पृत्वी पर पहुंचती है सूर्या से निकलने वाली उर्जा छोटा सा भागमात्र दो अरबवा हिस्सा ही पिर्थी पर पहुंचती है सूर्या से प्राप्त उर्जा का 48% वाई मंडल को गर्म करने के काम में आता है से सूर्जा अंत्रिक्ष में परावर्तित हो जाती है यह देखिए बहुत ही इंपोर्टेंट बातें यहाँ पर दी गई है जिसे अन्य किताब में हो सकता है यह ना मिले चलिए देखते हैं यहाँ पर देखिए आठ गरह दिया गया है यहाँ पर सूर्य है बूध, सुक्र, प्रिथ्वी, मंगल, बिरस्पती, सनी, यूरेनेस इस तरह से आठ गरह दिया गया है प्लूटो को गरह किस रेने से हटा दिया गया है तो चलिए यह स्वर्मंडल का जो परिवार है यहाँ पर दिया गया है आगे देखते हैं क्या सूर्य उर्जा का सक्तिसाली भंडार है इसमें मुख्य रूप से नाइट्रोजन और हिलियम गैसों का एक विसाल भंडार है सूर्य जो बना है हाइट्रोजन और हिलियम गैसों का एक विसाल भंडार है इसे भी याद रखिए गरह तो देखते हैं गरह हमारे सौर मंडल में आठ गरह है मैंने बताया था अभी फिलाल बताया कि हमारे सौर मंडल में आठ गरह है आठ गरह से मिलकर सौर परिवार का निर्मान हुआ है यह सूर्य से दूरी के अनुसार क्रमस गरह बताएं तो देखें बोध सबसे नदिक है सूक्र, पृथ्वी, मंगल, बिरसपती, युरेनेस, सनी, युरेनेस नेफ्चुन ये दूरी के अनुसार गरह दिया गया है आकार के अनुसार गरह का सबसे बड़े से छोटा क्रम इस परकार है अगर आकार के क्रम में दिया जाए तो देख बिरस्पती सबसे बड़ा गरह है फिर उससे छोटा सनी, यूरेनस, नेफ्चून, प्रिथ्वी, सुक्र, मंगल, बूध इस तरह से देख लीजिए यहाँ पर आकार के अनुसार और दूरी के अनुसार ये आठ गरह को दर्शाया गया है गरह को आकार यहिए दूरी के अनुसार आंत्रिक गरह यह बाहे गरह में बाटा गया है आपको परिख्छा में पूछा जाए कि आंत्रिक गरह कौन कन है तो आप तुरन्त बताइएगा कि बूध, सुक्र, पृत्वी और मंगल आंत्रिक गरह है ये सूर्य से नद दिखें ये जो चार गरह हैं बूद, सुक्र, पृत्वी और मंगल आंतरी गरह हैं ये सूर्य से नद दिखें और आकार में छोटे हैं तथा चटानों से बने होने के कारण काफी ये भारी है बिरस्पती, सनी, यूरेनस और नेप्चुन बाहय गरह है ये चार गरह, चार गरह आंतरी गरह और चार जो है वो बाहय गरह है बिरस्पती, सनी, यूरेनस और नेप्चुन ये बाहय गरह है ये सूर्य से दूर इस्थित हैं आकार में बड़े और गैसों से बने होने के कारण ये हलके हैं जो आंत्रिक गरह हैं वो चटानों से बने हुए हैं और बाहे गरह हैं वो गैसों से बने हुए हैं जिसके कारण ये हलके हैं सौरमंडल के सभी आठ गरह एक निश्चित पत पर सूर्य का चक्र लगाते हैं स्वर्मंडल का जितने भी आठ गरह हैं वे अपने एक निश्चित पथ पर चकर लगाते हैं पुलूटो को भी पहले गरह माना जाता था लेकिन वो निश्चित पथ पर चकर नहीं लगाता था वो किसी अन्य गरह का जो कक्ष होता था उसको कारता था इसलिए उसे गरह की स्र और चक्षा कर लगाते हैं सूर्य के का चक्षा कर लगाते हैं ये रास्ते द्रिग बिर्ताकार ये रास्ते जो हैं और द्रिग बिर्ताकार हैं ये कक्षा कर लाते हैं जो मैंने अभी बताया कि जो चारो और चक्षा कर लगाते हैं जिसका ये रास्ते और द्रिग बिर्ताकार रहें और इसी द्रिख ब्रताकार को कक्षा कहते हैं चलिए आगे देखते हैं बुद्ध जिसे इंगलीज में मरकरी कहा जाता है बुद्ध सूर्य के सबसे नदिगर है देखे बहुंच सारी यहां पर आपका डाउट किलियर होने वाला है और प्रशन तो असानी से सॉल्व हो होगा इस वीडियो में हम लोग डिटेल से पढ़ रहे हैं साथ ही साथ इससे जुड़े प्रशन और इसके अंसर भी हम लोग स्वाल्व करेंगे तो देखे वीडियो को अंतिम तो जरूर देखेगा वीडियो अच्छा लग रहा है तो पहली दोस्तों को भी सेर कर दिजिए बूध सूर्य के सबसे नदिग गरह है यह आकार में सबसे छोटा गरह है अपनी कक्छा में सूर्य के चारो और एक चकर लगाने में केवल 88 दिन लगते हैं सुक्र जिसे इंगलिस में बीनस कहा जाता है सूर्य से दूरी के अनुशारिया दूसरा गरह है पहला गरह बुध और दूसरा सुक्र गरह यह आकार के द्रिष्टी से छाथवा सबसे बड़ा गरह है दोरी की द्रिष्टी से दूसरा गरह और आकार के द्रिष्टी से छाथवा बड़ा गरह है यह सौरमंडल का सबसे गर्म गरह है आपको एक जाम में पुछा जाए कि सुर्मनल का सबसे गर्म गर्ह कौन सा है तो याद रखेगा सुक्र गर्ह सुर्मनल का सबसे गर्म गर्ह है सुक्र को पृत्वी का जुड़वा गर्ह माना जाता है क्योंकि यह अकारियम आकरेती में लगभग पृत्वी के समान है यह गरह सुर्योदय के पहले यह सुर्यास्त के पश्चाद देखा जाता है इसलिए इसे सुबह का तारा यह साम का तारा कहा जाता है और सुर्य गरह को ही सबसे चमकिला गरह भी कहा जाता है देखे यहाँ पर कुछ जाने योग यह बाते दिया गया है इसे भी जानना बहुत जोरी है स्वर्मंडल का सबसे अधिक उच्छा परवत हमारे जो स्वर्मंडल है उसका उस स्वर्मंडल का सबसे अधिक उच्छा परवत ओलंपस मौंस है याद रखिएगा है यह मंगल गरह पर अवस्थित है ओलंपस मोंस जो की मंगल गरह पर अवस्थित है चलिए आगे देखते हैं मंगल इसे मार्श कहा जाता है मंगल गरह को लाल गरह भी कहा जाता है यह गरह पिर्थवी का लगभग आधा है मंगल गरह से दूरी के अनुसार चोथा गरह है मंगल गरह है वो सूरिय से दूरी के अनुसार चोथा गरह है पिर्थवी की तरह मंगल भी एक अस्थलिय धरातल वाला गरह है अपनी भोगोलिक विशेस्ताओं के अलावा मंगल गरह का घुर्णन काल और मौसमी चक्र पिर्थवी के समान है मंगल गरह एक ऐसे गरह है जिसमें जीवन की संभावना है देखे उसमें जीवन की संभावना कहा जा सकता है पिर्थी में जीवन की संभावना नहीं बलकि पिर्थी में तो जीवन है जिसमें हम लोग रहते हैं अथात पिर्थी में जीवन है मंगल गरह में ये बग्जानिकों का मानना है कि वहाँ जीवन की संभावना है यहां भी कुछ जान्य योगे बाते दिया गया है गेलियो गेलिली ने सन 1610 इस्वी में दुर्बिन की सहता से सनी गरह की खोज की थी आपको देखे परिच्छा में पूछा जा सकता है कि सनी गरह की खोज किशने किये थी तो आप NCRT पढ़ रहे हैं आपसे उमीद रखते हैं कि ऐसा प्रश्ण का जबाब आप जल्दी से दे पाएं गेलेली ने 16-16 में दूर्बिन की सायता से सनी गरह की खोज किये थी नेक्ट देखते हैं देखे बिरस्पती या जूपिटर गरह के बारे में जानते हैं चलिए यह सरमंडल का सबसे बड़ा गरह है सूर्य से दूरी के अनुसार या पाँचवा गरह है सारे गरह की अपेक्छा बिरस्पती के सबसे अधिकुब गरह है इसकी संख्या सरसथ है जितने भी गरह है उसके सबसे अधिकुब गरह बिरस्पती की है सरसथ है याद रखेगा सनी गरह यह सर्मंडल का सबसे सुन्दर गरा है इसके चारोवर चमकिला छल्ला है सूरिय से दूरी के अनुसार यह छठा गरा है यह सर्मंडल से विरस्पत्ती के बाद दूसरा सबसे बड़ा गरा है याद रखेगा सनी के बार्षट उपगरा जी है सनी के बार्षट उपगरह है और विरस्पत्ती के सरसट गरह मैंने अभी बता दिया है जिसमें टाइटन सबसे बड़ा गरह है सनी के जो बार्षट उपगरह है उसमें सबसे बड़ा गरह का नाम है टाइटन याद रखेगा सनी गरह की रचना 75% हाइट्रोजन और 25% हिलियम से हुई है जब एक्जाम में बहुँ ज़्यादा difficult question एक्जामिनेर बनाएं तो इस तरह से प्रस्टन पूछा जा सकता है कि सनी की गरह की रचना कितने कितने प्रतिसद से हुई है तो इसमें आप बढ़ रहे हैं NCRT तो उम्मिद करते हैं कि इस तरह के प्रस्टन का जबाब आप दे सकते हैं 75% हाइट्रोजन और 25% हिलियम जल, मिथेन, अमोनिया और पत्थर बर्फ के रूप में यहां बहुत कम मात्रा में पाये जाते हैं यूरेनस यूरेनस भी चारो और से छल्ला है, सूरिय से दूरी के अनुसार यह सात्वा गरा है अकार के दृष्टी से यह तीसरा बढ़ा गरा है बिलियम हर्षल ने यूरेनस की खोज की थी याद रखेगा, बहुत ही इंपोर्टन टौफिक है बिलियम हर्षल ने यूरेनस की खोज की थी अब नेप्चियून के बारे में जानते हैं यह अकार और बनावट में यूरेनस के समान है अकार के दृष्टी से यह चोथा बढ़ा गरा है अभी तक पुलूटो भी एक गरह माना जाता था मैंने पहले बता दिया है कि पुलूटो को भी एक गरह माना जाता था प्रन्तु अंतराष्टिये खवलिये संगठा ने अपनी बैठक अगस्त 2006 में यह निरने लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्या खवलिये पिंट सीरिस तथा पुलूटो एक बौने गरह है यह गरह नहीं है क्योंकि पुलूटो किसी जो दूसरे गरह थे हैं नेक्श देखते हैं पृत्वी के बारे में जिस पृत्वी पर हम लोग रहते हैं और जहां पर हम लोग का जीवन यापन होता है अकार के द्रिश्टी से यह पौचवा सबसे बड़ा गरह है सूर्य से दूरी के हिसाब में पृत्वी तीसरा गरह है आकार के द्रिष्टी से पाचवा सबसे बड़ा गरह है और सूरिय से दूरी के हिसाब से देखा जाए तो पृत्वी तीसरा गरह है यहां आंतरिक गरहों में सबसे बड़ी गरह है आंतरिक गरह और बाहे गरह मैंने आपको बता दिया है जिसके अंतरगात आंत्रिक ग्रह में सबसे बड़ी ग्रह कौन सा है पृत्वी है याद रखना हम लोग पृत्वी पर रहते हैं यहां अपना संपून प्रकास यह उसमा सूर्य से प्राप्त करती है जो पृत्वी के सबसे नदिक का तारा है यह पृत्वी के सबसे नदिक का तारा कौन है जवाब दिजे पृत्वी के सबसे नदिक का तारा सूर्य है यह धुरों के पास ठोड़ी चप्टी है यही कारण है कि इसके आकार को भूअब कहा जाता है, भूअब का अर्थ होता है पिरथवी के समान आकार, यह दर तो भूअब का अर्थ है पिरथवी के समान आकार, जीवन के अनुकुल पर स्थितिया संभावता कीवल पिर्थुी पर ही पाई जाती है पिर्थुी ना तो अधिक गर्म है और ना ही अधिक थंडी है यहाँ कि वाईयो, ओक्सिजन, नाइट्रोजन आधी गैसे पाई जाती है ये गैसे पृत्वी पर जीवन के लिए आवसक है इसके साथ साथ पानी भी उपस्थित है जो हमारे जीवन के लिए आवसक है इन्ही कार्णों से पृत्वी को सौर मंडल का सबसे अदभुद गरह माना जाता है क्योंकि इस गरह में जीवन है अंत्रिक से देखने पर पिर्थवी नीले रंग की दिखाई पड़ती है जब पिर्थवी को अंत्रिक से देखा जाता है तो पिर्थवी नीला दिखाई देता है क्योंकि इसकी दो तिहाई सता पानी से धकी हुई है इसलिए इसे नीला गरा भी कहा जाता है आपको वे एक्जाम में पुछा जाए तो क्या बता है निलागरा क्या है तो पिर्थवी निलागरा किसे कहा जाता है पिर्थवी को कहा जाता है अब देखते हैं चंद्रमा के बारे में प्रित्वी हमारे प्रित्वी का केवल एक उपगरह है जो की चंद्रमा है इसका ब्यास प्रित्वी के ब्यास का केवल एक चोथाई है यह इतना बड़ा इसलिए परतित होता है क्योंकि यह हमारे गरह से अन्य खवलियों पीड़ों की अपक्छा नदिक है यह पृत्वी से लगभग 3,84,400 km दूर है याद रखेगा यह पृत्वी से लगभग 3,84,400 km दूर है चंद्रमा पृत्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पुरा करता है लगभग इतने ही समय में अपने अक्ष पर चकर लगाता है इस कारण पृत्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है चंद्रमा हमारे निवास के लिए अनुकुल नहीं है यहाँ ना पानी है ना ही वायू है चंद्रमा में पानी ना वायू नहीं मिलता है इसकी सतह पर परवत, मैदान यम गढ़े हैं यह चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं पूर्नीमा के दिन रात में चंद्रमा पर इनकी छाया को देखा जा सकता है चंद्रमा सूरिय की किर्णों को ही पिर्थ्वी पर प्रावर्तित करता है इसके खुद का परकास नहीं है जिस कारण पिर्थवी को रात में परकास मिलता है ग्रहन ग्रहन खोगलिय घटना है पिर्थवी तथा चंद्रमा की परिकरमन अवस्था के कारण ग्रहन की स्थिति उत्पन होती है याद रखना कि ग्रहन खोगलिय घटना है पिर्थवी तथा चंद्रमा की जो परिकरमन अवस्था है उसी के कारण ग्रहन की स्थिति उत्पन होती है ग्रहन दो परकार का होता है चंद्र ग्रहन और सूर्य ग्रहन आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे चंद्र गरहन और सूर्य गरहन के बारे में वीडियो को ध्यान से देखना क्योंकि कुछ भी डाउट आपसे रहना जाए जब सूर्य यों चंद्रमा के बेच पृत्वी आ जाता है तब पृत्वी की चाया है चंद्रमा पर पढ़ने लगती है जिसके कारण चंद्रमा का चाया वाला भाग दिखाई नहीं देता है इसी स्थिती को चंद्रगरहन कहते है यह स्थिती पूर्नीमा के दिन होता है आपको पूछा जाए कि चंद्रगरहन कब लगता है तो याद रखेगा कि चंद्रगरहन पूर्नीमा के दिन लगता है देखे यहाँ पर दिखाया गया है चंद्रगरहन के बारे में तो यहाँ सूर्य है और यहां पिर्थवी है और इधर चंद्रमामा तो देखिए यहां सूर्य तथा चंद्रमा के बीच पिर्थवी आजा सूर्य और चंद्रमा के बीच में यह मून है मानले यह मून है तो इसके बीच में पिर्थवी आ गया है और इसका छाया इसमें पर रहा है जिसक अब देखते हैं सूर्य गरहन के बारे में सूर्य या पृत्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है सूर्य ये सूर्य है और पृत्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है सूर्य और पृत्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तब चंद्रमा की छाया पिर्थवी पर पढ़ने लगती है जिसके कारण आंसिक या पूर्ण भाग दिखाई नहीं देता है सूरिय का जो आंसिक कुछ अंस है वो भाग या पूरा भाग ही नहीं दिखाई देता है इस थिती को सूर्य गरहन कहते हैं या इस थिती अमावस्य के दिन संभव है जो सूर्य गरहन है वो अमावस्य को होता है और चंद्र गरहन पुर्निमा के समय होता है देखिए यहाँ पर दिया गया है चंद्र गरहन और सूर्य गरहन के बारे में यहाँ पर बताया गया है यहाँ सूर्य है यहाँ चंद्रमा है जिसकी छाया पृत्वी पर पड़ रहा है जिसके कारण सूर्य गरहन लगा हम लोग जिसको सूर्य गरहन लग रहा है हम लोग कहते हैं सूर्य गरहन के देखे सूर्य और पिर्थवी के विच चंद्रमा आता है तो सूर्य गरहन लगता है और सूर्य और चंद्रमा के बिज़ पिर्त्वी आ जाता है और इसका छाया चंद्रमा पर पड़ता है तो चंद्रग्रहन लगता है तो उमीद है कि आपको ये बाते समझ में आ गया होगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ जाने योगे बाते दिया गया है इसको भी देख लेते हैं सूर्य प्रित्वी की दूरी लगभग 15 करोड किलो मिटर है परकास की गती 3,00,000 किलो मिटर पर 30 सेकेंड है इस गती के बावजूद सूर्य के परकास को प्रित्वी तक पहुचने में लगभग 8 मिनट का समय लगता है जबकि चंद्रमा से प्रित्वी तक परावर्तित परकास को आने में 1,00, 3 सेकेंड का समय लगता है ये भी most important बात दे गए है इसे भी आप याद कर ले चलिए आगे देखते हैं छुद्र गरह के बारे में छुद्र गरह क्या होता है तारों, गरहों, अरुप गरहों के अतिरिक असंच्छे छोटे खगोलिये पिंड सूर्य के चारोवर चकर लगाते हैं इन पिंडों को छुद्र गरह कहते हैं यह आकार में गरहों से छोटे यह उलका पिंडों से बड़े होते हैं यह मंगल यह विरस्पति की कक्छाओं के बीच पाए जाते हैं बग्यानिकों के अनुसार छुद्र गरह, गरह के ही भाग हैं बेग्यानिकों के मानना है कि छुद्र गरह गरह के ही भाग है जो कई वर्ष पहले बिसफोट के बाद गरहों से तूटकर अलग हो गए है यह देखिए यहाँ पर छुद्र गरह दिया गया है यह है छुद्र गरह अब उलका पिंड क्या होता है उसको भी देखते हैं आकास में कभी कभी एक और से दूसरी और अत्यंत वेक से जाते हुए अथवा पिर्थवी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई पड़ते हैं उन्हें उलका कहते हैं उलकाओं का जो अन्सवाई मंडल में जलने से बच कर पिर्थवी तक पहुचता है उसे उलका पिंड कहते हैं अथार पिर्थवी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई पड़ते हैं जो पिर्थवी तक नहीं पहुचते हैं उसे उलका कहते हैं और जो उलकाओं का जो अन्सवाई मंडल में जलने से बच कर पिर्थवी तक पहु नेयोगे बाते दिया गया है उसको भी देख लेते हैं छुद्र गरह पट्टी में 945 किलियोमेटर के ब्यास वाला सिरिस सिरिस नामक एक बोना गरह है जो अपने स्वय के घृत्वाकर्शन बल के कारण गोल अकार का पाचुका है आगे देखते हैं आकास गंगा यहां पर दखिए आकास गंगा का चीतर दिया गया है खुले आकास में एक और से दुसरी और तक फैली चोड़ी सफेद पट्टी लाखों तारों का समू है यह पट्टी आकास गंगा कहलाती है खुले असमान में एक और से दूसरी और तक फैली जो चावडी पट्टी लाखो तारों का समुह बना हुआ है यह पट्टी आकास गंगा कहलाती है हमारा सौरमंडल आकास गंगा का एक भाग है हमारा जो सौर्मन्डल है वो अकास गंगा का एक भाग है प्राचिन भारत में इसकी कलपना अकास में परकास की एक बहती हुई नदी से की गए थी इस परकार इसका नाम अकास गंगा पढ़ा अकास गंगा के अकार का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि अगर हमारे पूरे सौरमंडल के चक्र छेत्रफल को एक रुपिय के सिक्के जितना समझ लिया जाए तो इसकी तुलना में आकास गंगा का छेतरफल भारत का छेतरफल का लगभग डेढ़ गुना है अगर हमारे पूरे सौरमंडल के चक्रकों एक रुपिय के सिक्के जितना समझ लिया जाए तो इसकी तुलना से आकास गंगा का छेत्रफल भारत के छेत्रफल का लगभग डेड़ गुना होगा आकास गंगा करोडो तारों बादलों और गैसों की एक प्रनाली है इस परकार की लाखों आकास गंगायें मिलकर ब्रहमान का निर्वान करती है ब्रह्मान की विशालता की कलपना करना अत्यधिक कठिन है बैग्यानिक अभी भी इसके बारे में अधिक से अधिक जनकारी एकत्र कर रहे हैं यह अकास गंगा के बारे में हमने अभी देखा अब देखते हैं उपगरा उपगरा एक खगोलिय पींड है जो गरहों के चार और उसी परकार चकर लगाता है जिस परकार गरह सूरिय के चार और चकर लगाते हैं बूध यहम सुक्र गरह भी उपगरा नहीं है बूध यहम सुक्र गरह का एक भी उपगरा नहीं है पिर्थवी का मात्र एक उपगरा है चंद्रमा विरस्पती का विरस्पती गरह का सारवाधिक उपगरह है स्वर्मंडल का सबसे बड़ा गरह गैनमीड विरस्पती का ही उपगरह है स्वर्मंडल का सबसे बड़ा गरह गैनमीड विरस्पती का ही उपगरह है ये बहुत अच्छा दिया गया है इसको भी याद रखे गया अब देखते हैं कुछ मानो निर्मित उपगरह भी होते हैं तक्निकी विकास के कारण मानो ने दूर संचार यम खोज समंधी कारेयों के लिए मानो निर्मित उपगरह का विकास किया है यह बग्यानिकों के दूरा बनाया गया एक कृत्रिम पिन्ध है जिसका उप्योग ब्रह्माण के बारे में जानकारी प्राप्त करने के साथ साथ प्रित्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है इन उपगरहों को प्रचेपन यान के दोआरा अंत्रिक्ष में भेजा जाता है यह प्रित्वी के कक्षा में अस्थाफित किया जाता है अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारती उपगर इंसेट एडुसेट आई आर एस इत्यादी भारत दौरा चंद्रमा के बारे में अधिक जानकारी जुटाने के लिए 2008 हिस्वी में चंद्रयान प्रथम तथा 2019 में चंद्रयान दूत्य का प्रशेपन किया गया है इन मानो निर्वित उपगरहों का उपयोग रेडियो टेलिवीजन टेलिफोन मोबाइल इंटरनेट आदि सिवाओं में किया जाता है इसके साथ साथ सेन्य प्रयोजन के लिए इन उपगरहों का परियोग किया जाता है तो उमीद करता हूं कि मानो निर्मित उपगरह भी आपको समझ में आ गया होगा यहां देखे यहां पर कुछ जानने हो गया बाते दिया गया है उसको भी देख लेते हैं प्रित्वी का पहला मानो निर्मित क्रित्रिम उपगरह अस प छोड़ा गिया था अस्पुतनिक वन ये सोवियत संग वर्तमान में जिसे रूज के नाम से जाना जाता है कि दुआरा रूज के दुआरा 4 अक्टूबर 1957 को छोड़ा गिया था यहां देखिए कुछ प्रमुक्स सब्द दिया गिया है जिसे आप स्क्रीन सोर्ट लेकर याद कर सकते हैं अब कुछ अब इस पार्ट से जोड़ी कुछ प्रशन को भी देख लेते हैं पहला देखिए इसमें रिकत अस्थानों के पूर्ति किजिये में छूदर गः यहां पर दिया गया है छूदर गः तो अभी हमने पढ़ा कि छूदर गः जो है वो मंगल गः और विरसपति की कछाओं के बीच पाया जाता है तो यहाँ पर मंगल और यहाँ विरस्पति आप भर लेज़ेगा सूरिय से सबसे नदिग्रा सूरिय से सबसे नदिग्रा कौन है बूध सूरिय से सबसे नदिग्रा बूध्रा है सोर मंडल का सबसे बड़ा ग्रा कौन है सवर मांडल का सबसे बड़ा गरा विरस्पती, धूर्व तरह से हमें क्या पता चलता है, धूर्व तरह से हमें उतर दिसा का पता चलता है. तो इस तरह से आप जब इस वीडियो को पूरे अच्छे तरह से ध्यान से देखा होगा तो यह प्रश्णा कुछ भी नहीं है इसे आप आसानी से स्वर्ब कर सकते हैं दूसरा नंबर भी देखते हैं यहाँ पर ठी किसी तरह से सूर्य का तीसरा सबसे नद्दिक गरह कौन सा है मैंने अभी पढ़ा दिया है कि सूरी का सबसे तीसरा सबसे नद्दिक गरह कौन सा है प्रिथ्वी है सूर्य का सबसे तीसरा सबसे नद्दिक गरह सूर्य से प्रिथ आने में आठ मिनित का समय लगता है पिर्थवी का आकार कैसा है तो पिर्थवी का आकार भुवाब है पिर्थवी का आकार कैसा है भुवाब है पिर्थवी का आकार तो आज का वीडियो में इतना ही वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और इस तरह का स्रीज अब रेगुलर लाया जाएगा तो आप भी सपोर्ट करिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में